महाराष्ट्र और झारखंड में सत्ता गंवाने के बाद भाजपा के सामने बिहार और दिल्ली चुनाव जीतना किसी चुनौती से कम नहीं होगा। इसी बीच जेडीयू उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर ने विधानसभा चुनाव से पहले बिहार में भाजपा के लिए नई परेशानी खड़ी कर दी है। प्रशांत किशोर ने कहा कि बिहार में जेडीयू भाजपा के बीच 50-50 का फॉर्मूला नहीं चलेगा। जेडीयू को राज्य में भाजपा के मुकाबले ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। गौरतलब है कि फिलहाल बिहार में भाजपा जेडीयू गठबंधन की सरकार है। इससे पहले दोनों पार्टियों ने मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ा था और जबरदस्त जीत दर्ज की थी। अब ऐसे में आगामी विधानसभा चुनाव में पार्टी को बीजेपी के मुकाबले ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। पटना में प्रशांत किशोर ने कहा कि लोकसभा चुनाव का फॉर्मूला विधानसभा में रिपीट नहीं किया जा सकता। प्रशांत किशोर नागरिकता संशोधन कानून और राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर के बहाने नरेंद्र मोदी सरकार पर लगातार हमला कर रहे हैं। प्रशांत किशोर ने कहा कि जेडीयू बड़ी पार्टी है, इसके लगभग 70 विधायक हैं, जबकि भाजपा के पास 50 एमएलए हैं। इसके अलावा विधानसभा चुनाव नीतीश कुमार के चेहरे पर लड़ा जाएगा। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने इस बात को भी खारिज किया कि 2020 के विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार भाजपा के पक्ष में कुछ सीटें छोड़ सकते हैं, जैसा कि उन्होंने 2015 में लालू यादव की राष्ट्रीय जनता दल के साथ किया था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.